सो हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि phonepe upi pin को आप कैसे रीसेट कर सकते हैं। अगर यूपीआई पिन को आप भूल चुके हैं, उसको आप रीसेट करना चाहते हैं, न्यू यूपीआई पिन क्रिएट करना चाहते हैं रीसेट करके, तो मैं आज की इस वीडियो में आपको फुल प्रोसेस बताऊंगा कि यूपीआई पिन को आपको कैसे रीसेट करना है। इस वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि ऐसी बैंकिंग रिलेटेड मैं वीडियो अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। सो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Guys, phonepe upi pin reset करने के लिए सिंपल से फ़ोनपे के एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है। फ़ोनपे एप्लीकेशन जैसे ही आप ओपन करते हैं तो कैंसिल पर अपना पासवर्ड डालना है। तो इधर पर मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूँ एंड लॉगिन कर लेता हूँ। फिर मैं आगे का प्रोसेस आपको बता देता हूँ। तो सिंपल से आपको कैंसिल क्लिक करना है एंड कुछ ऐसा इंटरफेस इधर पर आपको देखने को मिल जाता है। तो नीचे साइड पर होम का बटन देखने को मिल जाता है, स्टोरीज़ का बटन देखने को मिल जाता है एंड काफ़ी ज़्यादा बटन्स देखने को मिल जाते हैं इंश्योरेंस का एंड my money का एक ऑप्शन आपको नीचे साइड पर ही देखने को मिलता है। तो माई मनी वाले ऑप्शन पर आपको फ़ोन नंबर के ऑप्शन पर सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इधर पर क्लिक करते हैं तो बैंक अकाउंट्स का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है पेमेंट्स के अंदर, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो उस बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पर आपको सिंपल से क्लिक करना है एंड जैसे ही आप इधर पर क्लिक करते हैं तो आपके बैंक अकाउंट्स दिखा दिए जाते हैं। तो आप जिस भी अकाउंट का यूपीआई पिन रीसेट करना चाहते हैं उस बैंक अकाउंट पर सिंपल से आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि मैं पेटीएम पेमेंट बैंक का अपना यूपीआई पिन रीसेट करना चाहता हूं तो इस पर सिंपल से मैं इधर पर क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद इधर पर कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है, आपकी यूपीआई आईडीज़ दिखा दी जाती हैं और साथ में आपके बैंक अकाउंट की डिटेल दिखा दी जाती है। एंड बैंक अकाउंट की डिटेल के नीचे आपको यूपीआई पिन का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, 4 डिजिट यूपीआई पिन देखने को मिल जाता है। तो इस पर रीसेट के सामने एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो रीसेट वाले ऑप्शन पर आपको सिंपल से कर देना है। या फिर आप अगर आप अपना जो पुराना यूपीआई पिन है उसका आप अगर आप जानते हो कि कौन सा था यूपीआई पिन, तो चेंज पर आपको सिंपल से क्लिक करना है। बट अगर आप भूल चुके हैं कि यूपीआई पिन हमारा कौन सा था तो सिंपल से आपको रीसेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो मैंने आपको बता दिया, अगर आप भूले नहीं हैं तो आपको चेंज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, उस पर भी मैं क्लिक करके बता देता हूँ। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो आपको इधर पर इंटर यूपीआई पिन डालना है, जो कि आपका पुराना वाला था, एंड सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो न्यू है उसको आपको इधर पर डाल देना है। तो इधर पर जैसे ही आप डाल देते हैं तो ये जैसे कि मैं आपको इधर पर बता देता हूँ, पहले चेंज करके फिर मैं आपको रीसेट करके बताऊंगा। तो सिंपल से मैं अपना ओल्ड वाला यूपीआई पिन इधर पर डाल देता हूँ एंड न्यू यूपीआई पिन जो भी मैं क्रिएट करना चाहता हूँ तो मैं जैसे कि न्यू यूपीआई पिन डाल देता हूँ। तो फिर से आपको कन्फर्म यूपीआई पिन पर फिर से वही न्यू वाला पिन डालना है, फिर टिक के बटन पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है, जो कि आपका यूपीआई पिन होगा वो डायरेक्टली इधर से चेंज हो जाएगा। बट अगर आप भूल चुके हैं कि आपका यूपीआई पिन कौन सा था और आप उसको रीसेट करना चाहते हैं तो सिंपल से रीसेट वाले बटन पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इधर पर रीसेट वाले क्लिक करते हैं बटन पर तो आपके डेबिट कार्ड के 6 डिजिट जो आपके लास्ट के देखने को मिल जाते हैं उसको सिंपल से इधर पर एंटर करना है एंड आपको वैलिडिटी इधर पर अपने कार्ड की एंटर करनी है, मंथ इधर पर डालना है एंड ईयर डाल देना है। तो मैं लास्ट के 6 डिजिट अपने कार्ड के डाल देता हूँ एंड उसकी एक्सपायरी डेट डाल देता हूँ।
तो सिंपल से कार्ड की हम जल्दी से डिटेल फिलअप कर लेते हैं, फिर आगे प्रोसेस आपको बता देते हैं। सो कार्ड की डिटेल हमने गाइस डाल लिया है एंड प्रोसीड वाले बटन पर आपको सिंपल से क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करते हैं तो इंटर ओटीपी का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो आपका जो भी नंबर पर लिंक होगा ये कार्ड वाला, तो उस नंबर पर एक ओटीपी आएगा और डायरेक्टली इधर पर डिडक्ट कर लिया जाएगा। एंड सेट यूपीआई पिन का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इधर पर आपको न्यू यूपीआई पिन इधर पर सेट कर लेना है। डालने के बाद आपको टिक वाले बटन पर क्लिक करना है। फिर से आपको वही यूपीआई पिन री इंटर कर देना है जो भी आपने न्यू वाला सेट किया हो। फिर से आपको टिक वाले बटन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इधर पर टिक वाले बटन पर क्लिक करते हैं, यूपीआई पिन सक्सेसफुल सेट का एक ऑप्शन देखने को मिलता है और जो आपका यूपीआई पिन है वो चेंज मतलब रीसेट हो चुका है। अगर आप चेंज करना चाहते हैं, चेंज का भी ऑप्शन मैंने आपको बता दिया कि आपको चेंज कैसे करना है। सो गाइस, जिस तरह से आप बड़ी आसानी से अपने फ़ोन पे अकाउंट के यूपीआई पिन को रीसेट कर सकते हैं या फिर चेंज कर सकते हैं। बट अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे इंस्टाग्राम पर आप मैसेज कर सकते हैं, उधर पर मैं आपकी फुल हेल्प कर दूंगा। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और नो नोटिफिकेशन वाला आइकन को जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि ऐसी बैंकिंग रिलेटेड वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। Thanks.